अगर आप 12 फरवरी 2023 को होने वाले 68th BPSC prelims exam को लिखने जा रहे हैं और आपको Maths, जिसे हम लोग जनरल मेंटल एबिलिटी भी बोलते हैं, उस वाले सेगमेंट के किसी भी क्वेश्चन में या फिर किसी भी कॉन्सेप्ट में कोई भी डाउट है तो अब आप हमसे व्हाट्सएप के माध्यम से भी पूछ सकते हैं। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करने का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और कमेंट बॉक्स में भी मिल जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करते ही आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन हो जाएंगे, जहां आप अपने डाउट्स या तो वो कोई क्वेश्चन है या फिर वो कोई कॉन्सेप्ट है, वहां पर पूछ सकते हैं। ये व्हाट्सएप ग्रुप को क्रिएट करने का ये पर्पस है कि अब बीपीएससी प्रीलिम्स जो सिक्सटी एट्थ वाला है 12 फरवरी को, उसमें सिर्फ फाइव सिक्स डेज ही बचे हुए हैं। तो जब आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, आपको कोई डाउट आता है तो आप क्विकली हमसे कैसे पूछ पाएँ, इसी के लिए हम लोगों ने ये व्हाट्सएप ग्रुप को क्रिएट किया है। हम लोग चाहते हैं कि आप सारे लोग बीपीएससी प्रीलिम्स में जो 10 क्वेश्चंस Maths से पूछे जाते हैं उसमें 10 आउट ऑफ 10 लेकर आएँ। इसके लिए हम लोग रेगुलरली चैप्टर वाइज भी वीडियोस डाल रहे हैं। पहले हम लोगों ने परमुटेशंस एंड कॉम्बिनेशंस के वीडियोस डाले थे, अभी हम लोग क्लॉक के वीडियोस रेगुलरली डाल रहे हैं, क्योंकि क्लॉक भी एक थोड़ा डिफिकल्ट टॉपिक कंसीडर किया जाता है। लेकिन इन टॉपिक्स के अलावा भी किसी भी टॉपिक में आपको कोई डाउट है तो आप हमसे क्विकली पूछ पाएँ, इसी के लिए हम लोगों ने व्हाट्सएप ग्रुप को जनरेट किया है। हम लोगों ने एक वीडियो बनाया था how to prepare for BPSC prelims, वो वीडियो भी बहुत ही इफेक्टिव है। आपको जब टाइम मिले तो आप उसको देख सकते हैं कि उसमें हम लोगों ने बताया है कि कम टाइम में कैसे आप Maths वाले सेगमेंट को प्रिपेयर कर सकते हैं। और सबसे इम्पॉर्टेंट पार्ट है कि किसी भी एग्जाम का आप प्रिपरेशन करते हैं तो उस एग्जाम के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स हैं उसको सॉल्व करना। तो बीपीएससी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स का सारा सॉल्यूशन डाला हुआ हमारे चैनल पे, उसका भी लिंक आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप वहां से भी देख सकते हैं, या हमारे चैनल के playlist में जाकर आप चैप्टर वाइज भी देख सकते हैं, या डायरेक्टली एक फोल्डर बना हुआ है BPSC previous year question का, तो वहां से भी देख सकते हैं। अगर आपने ये अभी तक नहीं देखा है तो सबसे पहले वो काम करिए कि BPSC previous year questions के जो सॉल्यूशंस हैं वो सारे के सारे देखिए, वो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद आपका कोई भी डाउट है उसके लिए व्हाट्सएप ग्रुप क्रिएट किया गया है कि आप ग्रुप को ज्वाइन करके उसमें पूछ सकते हैं। तो अच्छे से प्रिपेयर करिए और 10 आउट ऑफ 10 लेकर आइए।